आज फिर उपस्थित हूँ मैं BSNL से जुड़ी वीडियो को लेकर। तो दोस्तों, कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें कि मैंने आप लोगों के लिए बताया था कि जून की सैलरी मिल गई है। जी हाँ दोस्तों, जून की सैलरी मिल गई है। कुछ ऐसे ही साक्ष्य मेरे पास आए थे। दोस्तों, मैं आपके लिए बता दूं कि या तो मैं जब वीडियो बनाता हूं, जब न्यूज़ बनाता हूं, जब कोई सॉलिड प्रूफ मेरे पास होता है, कोई ऑफिशियल या तो पीके परिवार का ट्वीट हो या फिर वो ऑफिशियल जो नोटिस निकालते हैं उनका वो हो, या गवर्नमेंट कोई नोटिस निकालती है दोस्तों। लेकिन मैं आप लोगों पर भी विश्वास करता हूँ, ऐसा नहीं कि आप लोगों पर विश्वास नहीं करता हूँ, आप लोगों पर ही विश्वास करता हूँ। आप लोगों ने ही मुझे बताया था कि जून की सैलरी मिल गई है सर। दोस्तों आपके लिए चलिए मैं दिखाता हूँ उस कमेंट को जो कि मैंने पिछली वीडियो में भी दिखाया था। मेरे पास कमेंट आया था वेस्ट बंगाल से कि सर सैलरी मिल गई है जून मंथ की, लेकिन उन्होंने कहा है बाद में कमेंट करके कि सर सैलरी मई की मिली है, वो मुझसे गलत टाइप हो गया था। तो दोस्तों मेरा तो जो है फ़र्ज़ बनता है कि अपनी ऑडियंस पर जो है पूरा ध्यान रखने का, पूरा विश्वास करने का, इसीलिए मैंने विश्वास किया। या तो मैं न्यूज़ जब बनाता हूँ जब मेरे पास कोई ऑफिशियल नोटिस आता है, या जब बनाता हूँ जब आप लोग ही मुझसे कहते हैं कि सर सैलरी मिल गई है। तो दोस्तों आप लोगों ने ऐसा जो किया उनसे गलती से टाइप हो गया, उन्होंने बाद में जो है सॉरी भी बोला है। तो चलिए दोस्तों मैं दिखाता हूँ उस कमेंट को जहाँ मेरी बात हुई है उनसे, जिनसे कि ये कमेंट उन्होंने किया था। चलिए दोस्तों मैं खोलता हूँ अपना वाईटी स्टूडियो। लेकिन मैं आपके लिए एक बात और बताना चाहूँगा, इस वीडियो में हम लोग डिटेल में पूरा डिस्कशन करेंगे, चाहे वो फोर जी हो, टेंडर कब तक हो रहा है, किस कंपनी से हो रहा है और कितना पैसा इसके लिए रिलीज़ किया गया है, कब तक ये BSNL का फोर जी लग जाएगा और कब तक BSNL अच्छे से काम करने लगेगा। तो दोस्तों उससे पहले चलिए जो कमेंट है उसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों मैं सबसे पहले अपना खोल लेता हूँ वाईटी स्टूडियो, जहां मैं आप लोगों से बात करता हूं, जहां मैं आप लोगों के कमेंट सेक्शन के रिप्लाई देता हूं। तो दोस्तों वहां जो है आपके लिए चलिए मैं लेके चलता हूं। देखिए दोस्तों ये जो है मेरा वाईटी स्टूडियो, जहां मैं आप लोगों से बात करता हूं, हर तरीके की बात आप लोगों से यहाँ करता हूं, शेयर करता हूं और आप लोगों के कमेंट सेक्शन के भी रिप्लाई देता हूं। तो दोस्तों ये देखिए मेरे पास कमेंट आया था मनोज दास का, पहले एक कमेंट आया था, उन्होंने बोला था कि सर सैलरी मिल गई है जून मंथ की, और मैंने उनसे और भी बहुत सारी बातें की थी। चलिए दिखाता हूँ पहले वो वाली। तो दोस्तों ये देखिए, ये मनोज दास कहते हैं कि june salary ऑलरेडी पेड। फिर जो है मैंने उनसे बात भी की, की है।
तो उन्होंने पूछा है कि आप कहाँ से हो। ये सुनील शुभम पूछते हैं कि आप कहाँ से हो, वो कह रहे हैं मैं वेस्ट बंगाल से हूँ। तो मैंने उनसे बोला है कि okay but not all circle, सभी सर्कल्स में नहीं दी गई है, वेस्ट बंगाल सर्कल में दे दी गई है तो अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों उन्होंने फिर मेरे लिए जो है रिप्लाई दिया है, फिर जो है मुझसे बात की है, जो कल वीडियो मैंने बनाया था उसको देखने के बाद। तो दोस्तों वो कहते हैं मनोज दास, देखिए ये मनोज दास का ही कमेंट है, ये कहते हैं नो सर वो भूल करके लिख दिया था। वो कह रहे हैं कि वो जो था मैंने भूल करके लिख दिया था, जून मंथ नहीं होगा सर, मई मंथ होगी, सॉरी सर रॉन्ग टाइप हो गया था। दोस्तों एक्चुअली क्या होगा, ये लोग सॉरी बोलते हैं, सॉरी बोल रहे हैं कि गलत हो गया था या रॉन्ग इन्फॉर्मेशन फैलाने के लिए। तो ऐसा कुछ नहीं है, गलती किसी से भी हो सकती है, गलती इंसान से ही होती है। तो दोस्तों एक्चुअली क्या होगा, मुझे लगता है कि इनके फ़ोन में जो है ऑटो करेक्ट का ऑप्शन इनेबल होगा, इसलिए इन्होंने मई लिखा होगा और ऑटो करेक्ट करके उसने जून कर दिया होगा। क्योंकि दोस्तों ऑटो करेक्ट का जो ऑप्शन है वो जिसके लिए ज़्यादा उसमें टाइप कर देते हैं, जिस शब्द के लिए, या फिर जो करंट चल रहा होता है, क्योंकि अब हाल जो अभी फ़िलहाल की बात करें तो जून चल रहा है, इसलिए वो जून इसमें मई के लिए कन्वर्ट करके जून कर देता है। वो इस प्रकार से जो है गूगल असिस्टेंट की तरह उसके लिए डिज़ाइन किया गया है ताकि वो अच्छे से चल सके। दोस्तों ये कह रहे हैं नवीन पाठक बोलते हैं कि सर यूपी ईस्ट सर्किल में जून की सैलरी अभी नहीं आई है। तो नवीन पाठक जी आपके लिए बता दूं सैलरी अभी कहीं नहीं मिली है, इनसे गलत टाइप हो गया था। तो दोस्तों अब जो है हम इसके बारे में बात करते हैं कि दोस्तों बहुत सारे कमेंट मेरे पास आते हैं, देखो बहुत ज़्यादा कमेंट, हज़ारों की संख्या में कमेंट मेरे पास भरे पड़े हैं। तो दोस्तों मैं आपके लिए एक बात बताना चाहूँगा कि आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा, अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करते रहिएगा ताकि आपके वो क्लियर हो सके। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके हर एक डाउट का जो है पूछ सकते हैं कि कब सैलरी मिलेगी और भी बहुत सारी बात है, जो भी आपका डाउट है BSNL से रिलेटेड। दोस्तों आपके लिए एक बात और मैं बता दूं कि हर एक कमेंट का मैं रिप्लाई देने की कोशिश करता हूं। जहां मैंने आपके लिए दिखाया बहुत सारे कमेंट सेक्शन के कमेंट थे, वहां मैंने लोगों से बातचीत की, आप लोगों से भी बातचीत करूंगा अगर आप लोग जो है कमेंट करते हैं तो। दोस्तों आपके सारे डाउट्स जो है क्लियर हो जाएंगे। वहीं पर मैं कोशिश करता हूं कि सारे कमेंट सेक्शन के आपके जवाब दे सकूं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम 4G के बारे में। तो 4G का जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूं, और फिलहाल एक नई न्यूज़ 4G की निकल के आ रही है कि जो 4G का टेंडर था वो तो कैंसिल कर दी कर ही दिया गया है। और दोस्तों जो उनसठ ऐप्स हैं, 59 ऐप्स ऑफ द चाइना, जो कि चाइना है, मेड इन चाइना है, उनको इंडिया के अंदर बैन कर दिया गया है।
और बैन इसलिए कर दिया गया है कि आपको पता होगा कि कितनी लड़ाई चल रही है इंडिया के बीच और चाइना के बीच। बीस हज़ार सैनिक जो एल ए सी है, बीस हज़ार सैनिक चाइना ने वहाँ लगा दिए हैं। दोस्तों पहले तो उसमें सिलसिला ये चल रहा था कि जो कुछ सैनिक थे वो आकर बैठ गए थे वहाँ, तो उसके बाद जो है उन्होंने ये फैसला किया था कमांडर ने, जो वहाँ चाइनीज़ कमांडर हैं और इंडिया के कमांडर हैं, उनके बीच ये फैसला हुआ था, ये बातचीत हुई थी कि हम लोग यहाँ से लौट जाएंगे सुबह, लेकिन वो लोग नहीं लौटे। तो यहाँ से इंडिया के जवान गए तो उन्होंने कहा जाने को, वो लोग जाने को तैयार नहीं थे, इसीलिए वहाँ लड़ाई हो गई बहुत तगड़ी। तो दोस्तों अभी जो फ़िलहाल कंडीशन है, टेंडर तो कैंसिल कर ही दिया गया है, लेकिन अभी नीति आयोग और बीएसएनएल के बीच भी एक बहस छिड़ी हुई है। नीति आयोग कह रहा है कि मेड इन इंडिया के सामान खरीदे जाएं और मेड इन इंडिया का ही जो हर एक इक्विपमेंट है फोर जी में अपग्रेड करने के लिए यूज़ किया जाए। लेकिन इसके विपरीत बीएसएनएल कह रहा है, जो इसके हायर अथॉरिटी हैं वो कह रहे हैं कि बीएसएनएल का जो इक्विपमेंट है, जो फोर जी अपग्रेडेशन के लिए जो भी सामग्री चाहिए वो विदेशी होनी चाहिए, चाइनीज होनी चाहिए, क्योंकि बीएसएनएल अगर इंडिया से सामान ख़रीदता है तो जो चाइना के सामान ख़रीदने से 25% ज़्यादा जो है पैसा लगेगा। तो इसलिए कह रहा है बीएसएनएल कि वहाँ से सामान ख़रीद लेना चाहिए, ताकि बीएसएनएल पहले से ही घाटे में चल रहा है और इतना पैसा कहाँ से जुटा पाएगा। दोस्तों अगर गवर्नमेंट चाहती है कि जो इक्विपमेंट है वो मेड इन इंडिया होनी चाहिए, जो फोर जी अपग्रेडेशन की सामग्री है वो मेड इन इंडिया होनी चाहिए, तो बीएसएनएल की तरफ पूरा पूरा ध्यान देना होगा गवर्नमेंट को। और दोस्तों यहाँ तक की है कि नीति आयोग की ही चलेगी। अगर हम बात करें तो नीति आयोग की ही चलेगी, क्योंकि ये एक संस्था है, गवर्नमेंट की संस्था। लेकिन गवर्नमेंट की संस्था होने के बावजूद भी गवर्नमेंट से तो आगे नहीं हो सकती ना। तो दोस्तों नीति आयोग की ही चलेगी। हाँ इतना ज़रूर है कि नीति आयोग ऐसा कर दे, ऐसा कहे गवर्नमेंट से कि इसके लिए पैसा ज़्यादा दिया जाए फोर जी अपग्रेडेशन के लिए, ऐसा ज़रूर होगा। तो दोस्तों फ़िलहाल ऐसी खास कुछ न्यूज़ ऐसी नहीं है कि तुरंत ही फोर जी के बारे में बोल दिया जाए कि ये ये हो गया। दोस्तों ऐसे ही कोई न्यूज़ मिलती है मैं तुरंत वीडियो बनाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों बीआरएस का installment भी रुका हुआ है, अभी कॉन्ट्रैक्ट वर्कर की सैलरी भी रुकी हुई है, केवल एक महीने की सैलरी दी गई है सोलह महीने में से।
और दोस्तों अभी जो है फोर जी के भी बारे में कुछ ऐसी खास सॉलिड न्यूज़ नहीं आ रही, जैसे न्यूज़ मिलती है मैं आपके लिए वीडियो बनाने की तुरंत कोशिश करता हूँ। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने साथी एम्प्लॉय के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा ताकि वो भी अपडेट रह सकें हर एक न्यूज़ से, क्योंकि अभी अपडेट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको मिल सके हर एक नोटिफिकेशन मेरे उस वीडियो का जो कि जुड़ी हो बीएसएनएल से या टेक्निकल टॉपिक से, जो कि वेरी यूजफुल होगी आप सभी के लिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय दोस्तों।